चीनी कंपनियों पर भी चीनी कंपनियों खासतर से बलरामपूर चीनी जैसा शेर जहांपर हमने देखा है लगातार पिछले हफते से ही मंडे से ही मुनाफ़ वसूली हावी होती दिखाई दे रहे थी इसलिए दरसल सरकार ने एक बड़ा स्टांस लिया है सरकार कह रही है कि गन्ने के जूस से अब एथनॉल बनाने के लिए रोक इस समय लगा रहे हैं वो क्या इंपक्ट रहेगा इससे प्राइसस में कितनी जादा दरसल स्थिरता आएगी या फिर कमजोरी आती दिखाई दे सकती है और ये लाजली चीनी कमपनियों पर कैसे हावी पड़ेगा क्योंकि जादा तर चीनी कमपनिया शुगब जब प्रड्यूस कर रही थी वो एथनॉल की तरफ भी चीनी को डाइवर्ट करती आई हैं पिछले कुछ सालों में शेर्खान बाइ बी एनपी पारिबाग के डेप्टी वाइस प्रेसिडंट कॉस्तब पावस का रमाय साथ जुड़ गए हैं कॉस्तब ऐसा लग रहा था कि बाजार में किसी ना किसी को भनक थी कि चीनी के लिए कुछ ऐसा डिवलप्मेंट आएगा कल बाजार बंद होते होते हो सरकार की तरफ से स्टेटमेंट भी आ गया या फिर नोटिफिकेशन भी जारी हो गया कि शुगर के इन जूस का इस्तमाल नहीं होगा एतनॉल बनाने के लिए यह खबर क्या पूरी तरह से फैक्टरेन हो चुकी है या फिर कुछ और पे इन देखने को मिलेगा सबसे पहले इसका जवाब दीजे अगर हम देखेंगे तो पिछले दो दिन में काफी गिरावट आ गई और जब तक क्लैरिटी नहीं आता है मेरे इसाब से थोड़ा बहुत शुगर कंपनीज के भाव थोड़े बहुत अंडर प्रिशर रह सकते हैं कितना इंपाट होगा अनिंग्स पे शुगर कंपनीज पे क्या प्रोड़क्शन वो इतना आल का करेंगी कितना करेंगी यह सब माइने रखता है कि शुगर प्रोड़क्शन का सिनारियो कैसे है बिल्ट अप होता है नेक्स दो तीन महने में गवर्मेंट शुगर यह टुटावजें टुटी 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 टुटीफोर में क्या एतनौल प्राइस डिटरमाइन केती है और शुगर के बाव अगर हम देखेंग तो यह सबका यह काफी सारे फैक्टर से जो डिटरमाइन करेंगे कि क्या अ अर्निंग प्रोस्पेक्ट रह सकते है एक्पाई टुटी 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 फाइफग में अगर अभी हम मलब और अगर हम तो अब्राइसली हमें जूस से अ एतनौल नहीं बनाना है वी हाव तो है अगर यह जो जिस तरीके का गवर्मेंट नोटिफिकेशन है अगर यह बरकरार रहता है पूरे सीजन के लिए तो आज जूस का क्या सीन गावासर है नहीं लो लाई सत्पुते साब चीनी स्टॉक्स बल्रामपुर चीनी उससे उसी के थ्रू मूट समझ लेता हूं क्या करोगे आप आप अशी जीदी के बल्रामपुर चीनी के अगर आप चार्ट देखे तो एक हेवी शॉट हुआ है बट कि इसका आप कह सकते 200 dma का सपोर्ट जोन है तो मुझे लगता है एक लेवल शॉट करना तो डिफिकल्ट होगा प्रोबैबली एक पूलबैक मिलेगा पूलबैक एक स्विंग होगा इंट्राडे के हिसाब से जो करीबन 425-430 तक जा सकता है तो आप कह सकते रेंज डिफाइ है तो टेक्निकली इस सेल ओन राइस तो आप समझ रहे हो ना बाट को कि इंट्राडे स्विंग मिलेगा लेकिन पोदिशनली इस सेल ओन राइस ओके वई ये है रनीती हाँ ये ध्यान रखीएगा बलरामपुर जो है कल करब बलरामपुर और नालको कलेफेनो करब में जुड़ते हैं